नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत आपके अपने YouTube channel sports fantasy Guruji में। तो यार देखो, आईपीएल 2023 के बाद साल 2023 का सबसे बड़ा क्रिकेट टूर्नामेंट एशिया कप, और आज इस वीडियो के अंदर हम एशिया कप के पहले मैच के फैंटेसी prediction के बारे में बात करेंगे जो कि पाकिस्तान और नेपाल के बीच होगा। लेकिन दोस्तों अगर मैं आपको सच्चाई बताऊं ना, तो यार मैंने ये बिल्कुल भी एक्सपेक्टेशन नहीं रखी थी कि इस एशिया कप को लेके आप सब लोग इतने ज्यादा एक्साइटेड होंगे, क्योंकि यार एशिया कप स्टार्ट होने से चार पांच दिन पहले ही आप सबने मुझे Instagram ट्विटर पे इतने सारे मैसेज किए और सबने एक ही सवाल पूछा कि भाई एशिया कप के मैचेस की वीडियो कब से आ रही है। तो फाइनली दोस्तों आप सबका वेट दूर हुआ, अब ये वीडियो आपके सामने है। तो आज इस वीडियो के अंदर हमेशा के जैसा दोस्तों एक बार फिर ना सिर्फ मैं आपको बताऊंगा बल्कि समझाऊंगा, यानी आपको एक्सप्लेन करूंगा कि भाई पाकिस्तान नेपाल की टीम जब ये मैच खेलने मुल्तान के इस वेन्यू में एक दूसरे के आमने सामने होंगी तो कैसा होगा पिच और मौसम काल, यानी कि भाई जिस पिच पे ये मैच खेला जाएगा वो पिच बल्लेबाजों को सपोर्ट करेगा या फिर गेंदबाजों को, गेंदबाज में तेज गेंदबाजों को सपोर्ट करेगा या फिर स्पिन गेंदबाजों को। साथ ही में दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हमेशा के जैसे एक बार फिर ना सिर्फ आपको बताऊंगा बल्कि समझाऊंगा लॉजिकल prediction के साथ कि भाई इस मैच में कौन कौन से बल्लेबाज रन बना सकते हैं, जो बल्लेबाज रन बनाएंगे वो रन क्यों बनाएंगे। सिमिलर वे में दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर आपको बताऊंगा कि भाई इस मैच में कौन से गेंदबाज को कितने विकेट मिल सकते हैं, क्यों उस गेंदबाज को विकेट मिलेंगे, ताकि दोस्तों आप लोग हमेशा के जैसा आज एक बार फिर ना सिर्फ स्मॉल लीग बल्कि ग्रैंड लीग में भी अपने शानदार टीम कॉम्बिनेशन बना फैंटेसी के फील्ड में ढेर सारा पैसा विन कर ले। अगर दोस्तों आप लोग फैंटेसी के फील्ड में शानदार टीम कॉम्बिनेशन बना ग्रैंड लीग स्मॉल लीग में ढेर सारा पैसा विन करना चाहते हैं तो आज इस वीडियो को पूरा जरूर देख लेना। और साथ ही में दोस्तों ध्यान रखना कि इस एशिया कप में अब 14 से 15 मैचेस खेले जाएंगे और सारे मैचेस के वीडियो लगातार मैं अपने इस यूट्यूब चैनल पे अपलोड करूंगा। अगर आप लोग पूरे एशिया कप में अच्छी परफॉर्मेंस करना चाहते हैं, पूरे एशिया कप में पैसा विन करना चाहते हैं अच्छा परफॉर्मेंस करके, लेकिन आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले अभी आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लो। साथ ही में ध्यान रखना कि आज आप लोग हमारी ये वीडियो देख रहे हैं, पूरी वीडियो देखने के बाद अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए, ध्यान देना मैंने कहा पूरा वीडियो देखने के बाद अगर आपको आज हमारी ये वीडियो पसंद आए या इस वीडियो से आपको कुछ भी नया सीखने को मिले तो आप सब लोग इस वीडियो को अपना प्यार दीजिएगा, यानी कि इस वीडियो पे आप लाइक करना। और सबसे इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर लिया, वीडियो पे लाइक कर लिया, लेकिन आपने अभी तक हमारे telegram channel को ज्वाइन नहीं किया तो जरूर ज्वाइन करना, जिसका लिंक मैं वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। क्योंकि दोस्तों टॉस होने से पहले इस मैच में क्या हो सकता है, कैसे हो सकता है, वो सारी इंफॉर्मेशन तो मैं आपको इस वीडियो में शेयर कर दूंगा, लेकिन टॉस के बाद आगे चल के कोई भी फर्दर इंफॉर्मेशन मेरे पास होगी अपने फाइनल टीम कॉम्बिनेशन के साथ आपको telegram channel में डाल दूंगा। इसलिए अगर आपने ज्वाइन नहीं किया ज्वाइन जरूर कर लेना, जिसका लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा।
तो चलिए बात करें मैच की। तो देखो मैच पाकिस्तान और नेपाल के बीच है। पाकिस्तान इस समय दुनिया की ओडीआई में नंबर एक टीम है, ठीक है। सबसे पहली बात इस चीज को दिमाग में सेट कर लो। दूसरी, पाकिस्तान टीम के इस मैच के विन करने के चांस भी काफी ज्यादा है, इसको भी सेट कर लो। तीसरी, मैच मुल्तान में जो कि पाकिस्तान में है, भारतीय समय अनुसार ये मैच स्टार्ट हो जाएगा दोपहर तीन बजे। लोकल टाइम यानी पाकिस्तान की बात करें तो ये मैच दोपहर में ढाई बजे स्टार्ट होगा। तो चलिए अब दोस्तों बात करेंगे पिच रिपोर्ट की। तो सिंपल सी बात है यार, देखो जो पिच है ना वो हमेशा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा फैंटेसी में, जब जो मैच है वो दो ऐसी टीमों के बीच खेला जा रहा है जो बराबरी की है। अब आप खुद एक दिमाग एक चीज को दिमाग में सेट कर लो, ये मैच पाकिस्तान और नेपाल के बीच है। स्ट्रॉन्ग कौन सी टीम है? पाकिस्तान। मैच विन करने के चांस किसके ज्यादा? पाकिस्तान के। पाकिस्तान टीम भाई अब पहले बल्लेबाजी कर ले या पाकिस्तान टीम गेंदबाजी कर ले, मैच विन करने के चांस पाकिस्तान के ज्यादा रहेंगे। यानी कि दोस्तों टॉस ये मैच में कोई इंपॉर्टेंट रोल नहीं प्ले करेगा, ठीक है, ये चीज को दिमाग में सेट करना। अब दोस्तों मैं आपको मुल्तान की बेसिक पिच रिपोर्ट शेयर करता हूं। सबसे पहला पॉइंट कि भाई मुझे बिल्कुल भी एक्सपेक्टेशन नहीं है कि मुल्तान के इस वेन्यू में जो तेज गेंदबाज हैं उनको पिच से किसी तरह की कोई मदद मिलेगी। हालांकि स्पिन गेंदबाज को फिर भी इस पिच से मदद मिल सकती है क्योंकि गर्मी थोड़ी ज्यादा है, प्लस में जो सरफेस यानी जो पिच होगा वो सूखा हो सकता है, जिसके चलते पिच से तेज गेंदबाज के कंपेयर में मुझे लगता है स्पिन गेंदबाजों को मदद ज्यादा मिल सकती है। लेकिन दोस्तों मैं ये नहीं कह रहा कि पाकिस्तान टीम के पास जो तेज गेंदबाज हैं वो इस मैच में विकेट नहीं निकाल सकते। पिच से तेज गेंदबाजों को मदद नहीं है, उसके बावजूद पाकिस्तान टीम के तेज गेंदबाज को नेपाल टीम के बल्लेबाजों के विकेट मिल सकते हैं, क्योंकि दोस्तों नेपाल टीम के जो बल्लेबाज हैं उन्होंने शायद ही अपनी लाइफ में इससे पहले शाहीन अफरीदी, नसीम और हैरिस राउफ जैसे तेज गेंदबाजों का सामना किया होगा। तो उन तीनों गेंदबाजों के पास पेस भी है, क्वालिटी भी है, तो इस तरह के क्वालिटी तेज गेंदबाजों का सामना शायद ही नेपाल की टीम कर पाए। लेकिन दोस्तों ध्यान रखना, अगर पाकिस्तान टीम पहले बल्लेबाजी करती है तो पाकिस्तान टीम के बल्लेबाज इस पिच को काफी अच्छे से यूज कर सकते हैं और अच्छा खासा स्कोर भी बना सकते हैं। तो आपको समझ आ गया क्यों विकेट में तेज गेंदबाज को मदद ना होने के बावजूद पाकिस्तान टीम के तेज गेंदबाज अच्छा कर सकते हैं। अगर पाकिस्तान टीम पहले बल्लेबाजी करेगी तो उसकी अच्छी बल्लेबाजी करने के चांस क्यों है। अब दोस्तों मैं स्टैट्स के साथ आपको एक चीज प्रूव करूंगा। अभी रिसेंटली नेपाल ने एशिया कप में पार्टिसिपेट किया था। आप सवाल करोगे भाई एशिया कप में कैसे पार्टिसिपेट कर लिया, एशिया कप तो अब स्टार्ट होने वाला है। दोस्तों एशिया कप स्टार्ट होने से पहले जितने भी ये देश है इन सब ने अपनी दूसरी टीम भेजी थी एक एशिया कप खेलने के लिए, ठीक है। उसमें नेपाल की तो सीनियर टीम गई थी, इंडिया ये थी, पाकिस्तान ये थी, श्रीलंका ये थी, ठीक है। इन सब लोगों ने पार्टिसिपेट किया। तो आप देखिए उसी एशिया कप में नेपाल की टीम पार्टिसिपेट कर, इनको पहले बल्लेबाजी का न्योता मिला। पहले बल्लेबाजी करते पाकिस्तान टीम के साथ इनका मैच था, इनकी टीम ने 179 का टारगेट सेट किया, 10 बल्लेबाज आउट हो जाते हैं। पाकिस्तान टीम ने उस मैच में तेज गेंदबाज मोहम्मद वसीम जूनियर को खिलाया था, चार बल्लेबाज को आउट करके गया था। शहनवाज दानी ने इसी मैच में पांच बल्लेबाजों को आउट किया, यानी नेपाल के 10 बल्लेबाज आउट हुए, 10 में से 9 बल्लेबाज को तेज गेंदबाजों ने आउट कर दिया और स्पिन गेंदबाज से मैच में सिर्फ एक बल्लेबाज को आउट कर पाया।
सबसे इंपॉर्टेंट बात नोट आपको ये करनी है कि इस समय जो पाकिस्तान टीम का कप्तान था उसने शहनवाज दानी और वसीम जूनियर को पूरे 10 ओवर गेंदबाजी करा दी। बाकी उनके पास जो दूसरे गेंदबाजी विकल्प थे जैसे कि अहमद भट्ट सिर्फ 4 ओवर दिया, मुबासिर को 5 ओवर दिया, मुमताज को 8 ओवर गेंदबाजी दी, जबकि दोस्तों पाकिस्तान टीम ने उस मैच में कुल 37 ओवर की गेंदबाजी की थी। तो यहां से आपको सीखने को मिल गया भाई, मैंने फैंटेसी टीम अपना बनाया कि पाकिस्तान टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है, माफ कीजिए नेपाल की टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है, तो शायद पाकिस्तान टीम के जो तेज गेंदबाज हैं वो इनकी बल्लेबाजी को तहस नहस कर सकते हैं। ग्रैंड लीग का फैंटेसी टीम बना रहे हैं तो एक टीम में पाकिस्तान टीम के तेज गेंदबाज को कप्तान वाइस कप्तान बना सकते हैं, जैसे शाहीन अफरीदी हो गया, नसीम हो गया, और साथ में एक टीम में हैरिस राव को भी ऐसा कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। क्योंकि दोस्तों आप नेपाल टीम का दूसरा मैच देखो, नेपाल की टीम ने एशिया कप में इंडिया के साथ मैच खेला, उस मैच में नेपाल की टीम 39 ओवर में ऑल आउट हो जाती है और स्कोर करती है 167। अब नेपाल टीम के, के बल्लेबाज को कौन से भारतीय गेंदबाज आउट कर रहे हैं? हर्षित राणा। नेपाल टीम के दो बल्लेबाजों को आउट किया, राजवर्धन जो टीम इंडिया के तेज गेंदबाज थे तीन बल्लेबाजों को आउट किया, इन दोनों ने मिलकर पांच बल्लेबाजों को आउट कर दिया। मानव को इस मैच में एक विकेट मिला, स्पिन गेंदबाज संधू ने चार बल्लेबाजों को आउट किया। अब संधू को चार विकेट कैसे मिला? संधू को जो इनकी टे, टेल थी, टेल वाले बल्लेबाज का विकेट मिल गया, जैसे गुलशन झा ने 38 रन किया, आउट कर दिया, पवन को आउट कर दिया, इसके अलावा राजवंशी को आउट कर दिया। तो इस तरह से एकदम से निशांत संधू को चार विकेट मिल गया। यहाँ पे डिफरेंस आपको क्या देखने को मिला, जब पाकिस्तान टीम ने मैच खेला तो पाकिस्तान टीम ने अपने तेज गेंदबाज के 10 ओवर कंप्लीट करा दिए, टीम इंडिया ने अपने तेज गेंदबाज के ओवर कंप्लीट नहीं कराए, इस वजह से इनको पांच विकेट मिले। अगर टीम इंडिया के तेज गेंदबाज भी 10 ओवर कंप्लीट करते तो स्पिन के कंपेयर में तेज गेंदबाजों को ही विकेट मिलना था। तो फैंटेसी टीम आपने बनाई कैसे सोच के, नेपाल बैटिंग कर रहा है, पाकिस्तान टीम के तेज गेंदबाजों को फैंटेसी टीम में कप्तान वाइस कप्तान बना दिया। फिर ग्रैंड लीग में दूसरा फैंटेसी टीम बनाया कि भाई नेपाल की टीम बैटिंग तो कर रही है, फिर आपने फैंटेसी टीम में पाकिस्तान टीम के एक तेज गेंदबाज को कप्तान बनाया और एक स्पिन गेंदबाज को वाइस कप्तान बनाया, या स्पिन गेंदबाज को कप्तान तेज गेंदबाज को वाइस कप्तान बना दिया। क्योंकि सिनेरियो हो सकता है ना ग्रैंड लीग में कि भाई देखो पाकिस्तान टीम के सामने नेपाल बैटिंग कर रहा है तो नेपाल टीम के जो टेल है वो एकदम से स्पिन गेंदबाज को अपने चार से पांच विकेट थ्रो कर दे। तो इस तरह उम्मीद करता हूं आपको समझ आ गया भाई आप लोग कप्तान वाइस कप्तान का चुनाव इस मैच में कैसे कर सकते हैं। रही बात दोस्तों ये वेन्यू पे साल 2022 में जो पिछले तीन वनडे मैच खेले गए थे उन वनडे मैचेस के स्कोर कार्ड आपके सामने है। 12 जून 2022 पाकिस्तान वेस्ट इंडीज का मैच, पाकिस्तान ने 269 का टारगेट सेट किया, वेस्ट इंडीज की टीम 216 रन पे सिमट गई। तेज गेंदबाजों को सात, स्पिन को 12। 10 जून 2022 पाकिस्तान वापस पहले बैटिंग करता है, 275 का टारगेट सेट किया, वेस्ट इंडीज टीम सिर्फ 155 कर पाई, तेज गेंदबाजों के 8, स्पिन के 9। 8 जून 2022 को वेस्ट इंडीज की टीम ने पहले बैटिंग की, 305 का टारगेट सेट किया, पाकिस्तान टीम ने उनचास ओवर में टारगेट को चेस कर दिया, तेज गेंदबाजों ने नौ और स्पिन गेंदबाज ने तीन बल्लेबाजों का आउट किया, ठीक है। तो आपको समझ आ गया कि भाई कैसा क्या कुछ स्कोरिंग पैटर्न इस मैच में हो सकता है। पाकिस्तान टीम पहले बैटिंग करे तब भी विन करने के चांस है, चेस करे तब भी विन करने के चांस है। पाकिस्तान टीम पहले बैटिंग करे तो 300 का स्कोर भी कर सकती है, ठीक है। बाकी दोस्तों जब फैंटेसी टीम बनाओगे ना तो मेरी तो एक्सपेक्टेशन ये है, मान लीजिए अगर पाकिस्तान टीम पहले बल्लेबाजी करती है तो इस मैच में बल्लेबाज आपको ज्यादा फैंटेसी पॉइंट दिला सकते हैं। अगर पाकिस्तान टीम गेंदबाजी करेगी तो गेंदबाज आपको ज्यादा फैंटेसी पॉइंट दिला सकते हैं। तेज और स्पिन गेंदबाजों के पिछले तीन वनडे मैच में इस वेन्यू पे बात की जाए तो पिछले तीन वनडे मैच में तेज गेंदबाजों ने 25 बल्लेबाजों का आउट किया है, स्पिन गेंदबाजों ने 24 बल्लेबाजों का आउट किया। यानी विकेट के डिफरेंस की बात करें तो उसमें आपको ज्यादा कुछ फर्क नजर नहीं आएगा। ओवरऑल बात की जाए नेपाल की टीम के सामने अगर पाकिस्तान टीम तेज गेंदबाजों के अधिक ओवर गेंदबाजी कराती है तो तेज गेंदबाजों को इस मैच में विकेट भी मिल सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी होगी पिच रिपोर्ट। अब दोस्तों बात करेंगे दोनों टीमों की प्लेइंग 11 के बारे में, क्योंकि मैच स्टार्ट होने से पहले आपको पता होना चाहिए ना कि भाई कौन सा खिलाड़ी किस पोजिशन में बल्लेबाजी करेगा, कौन सा खिलाड़ी किस तरह की गेंदबाजी करेगा। सबसे इंपॉर्टेंट नेपाल टीम के बारे में आपको इंफॉर्मेशन होना ज्यादा जरूरी है। सबसे पहले स्टार्ट कर देता हूं पाकिस्तान टीम से। तो पाकिस्तान टीम में आपको ज्यादा चेंजेस नजर आएंगे नहीं। फकर इमाम दोनों मिलकर ओपन करेंगे, तीन पे एसेटिस बाबर आजम, चार पे आपके रिजवान रहेंगे, पांच पे सलमान, छह पे इफ्तिकार, सात पे नवाज, आठ पे शादाब खान है। शादाब खान का जो बैटिंग पोजीशन है ये दोस्तों ऊपर नीचे हो सकता है, ऐसा नहीं कि शादाब आठ पे खेलेगा, शादाब रिजवान के बाद भी आ सकता है, वो मैच की कंडीशन पे डिपेंड करता है। फिर तीन तेज गेंदबाज शाहीन, नसीम और हैरिस रऊफ इनके पास है, ठीक है। तो दोस्तों पाकिस्तान टीम से तो प्लेइंग इलेवन को लेके मुझे कोई डाउट है नहीं। अब बात करेंगे नेपाल की। नेपाल की ओर से आसिफ कुशल ओपन कर सकते हैं। नंबर तीन पे मेरी एक्सपेक्टेशन है कि भीम खेले और नंबर चार पे टीम के कप्तान रोहित खेले। हालांकि दोस्तों नेपाल की टीम चाहे तो रोहित को तीन पे और भीम को चार पे खिला सकती है। आरिफ शेख है, फिर इसके बाद दीपेंद्र है, कुशाल माला है, गुलशन झा है, सोमपाल कामी, संदीप लेमेचन और करण केसी। तो मेरे अकॉर्डिंग नेपाल की टीम ये मैच में इन ग्यारह खिलाड़ियों के साथ उतर सकती है। बस एक बात का ध्यान रखना कि नेपाल टीम के जो मध्यक्रम वाले बल्लेबाज हैं इनमें किसी का भी बैटिंग पोजिशन फिक्स नहीं है। इनकी टीम मैच की कंडीशन के अकॉर्डिंग खिलाड़ियों को ऊपर या नीचे बल्लेबाजी कराती है। तो आप देख लो राइट हैंड सारे बल्लेबाज हैं, टॉप छह की बात कर रहा हूं। तो ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज कौन है पाकिस्तान में? नवाज इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है। इसके बाद नीचे दोस्तों आप देख लो किस तरह के खिलाड़ी हैं जो गेंदबाजी किस तरह से कर सकते हैं, ठीक है। अब हम बात करेंगे नेपाल टीम से, क्योंकि नेपाल टीम के खिलाड़ियों के बारे में शायद आपको इंफॉर्मेशन कम है तो उनके बारे में इंफॉर्मेशन आपको ज्यादा चाहिएगा। मैंने लिख दिया नेपाल टीम के टॉप छह बल्लेबाजों के नाम और वो किस तरह की बल्लेबाजी करते हैं, किस टाइप के गेंदबाज के सामने। सबसे पहले नेपाल टीम को दिक्कत आ गई लेफ्ट आर्म तेज गेंदबाजों के सामने। भाई अपोनेंट टीम में शाहीन अफरीदी है तो नेपाल टीम के लिए वहां पे आसान होगा नहीं।
उसके बाद ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज कौन है? नवाज है। इतने सारे राइट हैंड बल्लेबाज हैं तो बाबर आजम तो भैया नवाज को खुल के गेंदबाजी कराएगा और गेंदबाजी करेगा तो नवाज के विकेट चटकाने के चांस है। तो मेरे अकॉर्डिंग ये दो पाकिस्तान टीम के दो, दो ऐसे खिलाड़ी जो इस मैच में नेपाल टीम के बल्लेबाजों को परेशान कर सकते हैं। पेस की बात करोगे तो नसीम और हैरिस साहब का भी नाम आ जाएगा। अब दोस्तों देखिए इनकी टीम की बल्लेबाजी औसत देखिए जो टॉप छह में, ये 50 ओवर का गेम है, 50 ओवर का, बल्लेबाजों का औसत 29 रन का है। अगर वनडे मैच में आपके बल्लेबाज जो टॉप छह है उनकी एवरेज जो सर 29 है, तो दोस्तों आप खुद ही सोच सकते हैं कैसे आप एक वनडे मैच को विन करने का ख्वाब दिख सकते हैं। अब नेपाल टीम के खिलाड़ी के स्टैट्स आप देख लो कि साल 2023 में कितने वनडे मैचेस इन लोगों ने खेला, कितना रन स्कोर किया, कितनी गेंदबाजी की। तो आसिफ ने 18 मैच में 532 किया, कुशल ने 19 मैच में 544 रन किए, ठीक है। इनकी बैटिंग औसत आपके सामने है, दोनों ही बल्लेबाज ने साल 2023 में एक एक सेंचुरी लगा ली है, ठीक है। भीम 14 मैच में 409, रोहित 20 मैच में 524। तो दोस्तों ये इनकी टीम के टॉप चार बल्लेबाज जो अच्छा करते हैं। फिर दीपेंद्र की बात करूंगा, बहुत सारे लोगों ने टीम में लिया है, 19 मैच में 360 रन किए और 19 मैच में 17 बल्लेबाजों को आउट किया। कुशाल मल्ला की बात करें भाई 541 रन स्कोर किया। देखो ये दोस्तों नेपाल की टीम का एक ऐसा ऑलराउंडर खिलाड़ी है जिसने 500 से अधिक रन स्कोर किया, प्लस में 19 मैच में 11 बल्लेबाजों को आउट किया। कम लोग टीम में ले रहे हैं। गुलशन झा की बात करूं, 13 मैच में 314 रन किया और 13 मैच में 13 बल्लेबाजों को आउट कर दिया। इसको भी बहुत सारे कम लोग फैंटेसी टीम में ले रहे हैं, बहुत ही कम लोग फैंटेसी टीम में ले रहे हैं, क्योंकि भाई परफॉर्मेंस तो है लेकिन लोगों के पास इंफॉर्मेशन नहीं है। गेंदबाज में संदीप लेमेचेन दोस्तों टीम के सबसे अधिक विकेट चटकाने वाले गेंदबाज हैं, जो साल 2023 में 19 मैच में बयालीस बल्लेबाजों को आउट कर चुके हैं। इसके बाद करण केसी जो उनकी टीम के तेज गेंदबाज हैं, अठारह मैच में तीस बल्लेबाजों को आउट कर चुके हैं। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं डिटेल में नेपाल की टीम से। आसिफ शेख बल्लेबाजी करता है। ये दोस्तों आपको नॉन स्ट्राइकर छोर से ओपन करते हुए नजर आएंगे और नेपाल की टीम के नॉन स्ट्राइकर छोर पे बल्लेबाजी करने वाले सबसे अच्छे बल्लेबाज हैं, ठीक है। तो पिछले कुछ मैचेस में परफॉर्मेंस आप देख लो, जो कि एशिया कप खेला था ए टीम के साथ, उसमें कोई परफॉर्मेंस नहीं था। कुशल की बात करें दोस्तों, ये ओपन करेंगे, पहली गेंद शायद यही फेस करेंगे इस मैच में, और ये दोस्तों नेपाल के सबसे अच्छे स्ट्राइकर बल्लेबाज भी रहे हैं, लेकिन सामने क्वालिटी गेंदबाज है, लेफ्ट आर्म तेज गेंदबाजों के सामने परफॉर्मेंस देख लो। एशिया कप के एक मैच में ना जाने क्यों टीम के कप्तान ने गेंदबाजी कराने का फैसला किया, उस मैच में इसने छह बल्लेबाजों को आउट कर दिया था। तो अगर आपके फैंटेसी टीम में आपको कोई डिफरेंशियल प्लेयर चाहिए तो आप कुशल को फैंटेसी टीम में प्रेफरेंस दे सकते हैं, क्योंकि एशिया कप में फिर भी इसकी परफॉर्मेंस थोड़ी सी अच्छी थी। भीम की बात करें, वापस से लेफ्ट आर्म मीडियम गेंदबाज तंग कर रहे हैं। नंबर चार पे टीम के कप्तान रोहित हैं, जो कि दोस्तों नेपाल की टीम की ओर से सबसे पहले I think 50 one day match किसी खिलाड़ी ने खेले थे, रोहित थे टीम के कप्तान, यानी टीम का सबसे स्ट्रॉन्ग खिलाड़ी होगा। तो दोस्तों अगर बल्लेबाजी डिपार्टमेंट में रोहित से आपको एक्सपेक्टेशन है तो आप इनको फैंटेसी टीम में ले सकते हैं। वैसे कुल मिला के बात की जाए, अगर नेपाल की टीम में मध्यक्रम में कोई बल्लेबाज अच्छा कर सकता है बल्ले के साथ, तो रोहित के चांस उसमें सबसे अधिक है। फिर दोस्तों आपके आरिफ शेख हैं, जो कि भाई हैं, आपने ऊपर देखा था आसिफ के।
इनकी परफॉर्मेंस ऐसा कोई खास नहीं रही। फिर आप दीपेंद्र की बात करेंगे तो रिसेंटली भैया कनाडा टी ट्वेंटी लीग में खेला था और कनाडा टी ट्वेंटी लीग में जिस टीम की ओर से खेला था वो टीम चैंपियन भी बनी थी। तो कनाडा टी ट्वेंटी लीग खेलना मतलब फॉरेन टी ट्वेंटी लीग में पार्टिसिपेट करना, और नेपाल की ओर से आप लोग जानते हैं ज्यादा खिलाड़ी फॉरेन टी ट्वेंटी लीग में पार्टिसिपेट नहीं कर पाते हैं क्योंकि नेपाल की टीम के पास वो क्वालिटी नहीं है। एक तो इनकी ओर से आपने संदीप लेमेचेन को देखा होगा जो अधिकतर फॉरेन टी ट्वेंटी लीग्स में खेलते हैं, और दूसरे खिलाड़ी आपके दीपेंद्र आते हैं, ठीक है। बाकी जब ये फॉरेन टी ट्वेंटी लीग खेला है तो उस टी ट्वेंटी लीग में गेंदबाजी का इनको ज्यादा चांस वगैरह मिला नहीं था। कुशाल मल्ला जो कि टीम के लिए बल्लेबाजी भी कर सकते हैं, गेंदबाजी भी करा सकते हैं, डिसेंट टीम खिलाड़ी है। तो दोस्तों आप अगर नेपाल टीम को थोड़ा बहुत फेवर देना चाहते हैं तो इनकी टीम की ऑलराउंडर खिलाड़ियों पे फोकस करना है और उसमें कुशाल मल्ला एक रहेंगे। फिर आपके पास गुलशन झा है जो कि उभरते हुए ऑलराउंडर खिलाड़ी है। दोस्तों देखिए गुलशन झा भी रिसेंट टाइम में नेपाल के सेटअप में शामिल हुआ है। जब जब इसको गेंदबाजी में चांस मिला इसने गेंदबाजी में अच्छी गेंदबाजी करके प्रभावित किया, जब बल्लेबाजी मिल रहा है बल्ले के साथ अच्छी परफॉर्मेंस कर रहा है। अभी दोस्तों कुछ और मैचेस खेलेंगे, जैसे जैसे कंटिन्यू परफॉर्मेंस करना स्टार्ट कर देगा तो one of the best allrounder खिलाड़ी बन सकता है नेपाल की टीम का, ठीक है। ध्यान रखना, मैं कह रहा हूं one of the best allrounder बन सकता है नेपाल की टीम का। जब भी नेपाल की टीम को तेजी के साथ रन स्कोर करने की जरूरत होगी ये लोग गुलशन झा को अपना इस्तेमाल करेंगे। सोमपाल जो कि दोस्तों लोअर ऑर्डर में आके बल्ले के साथ ठीक कंट्रीब्यूट कर सकता है, पाकिस्तान की क्वालिटी गेंदबाज बल्लेबाजी के सामने किस तरह गेंदबाजी करेगा अपने आप में बड़ा चैलेंज है। संदीप लमिचेन की बात करें, लेग स्पिन गेंदबाज आप सब लोग इनके बारे में जानते हैं। वैसे पाकिस्तान की टीम लेग स्पिन के सामने अक्सर अच्छी बल्लेबाजी करती है। करण केसी दोस्तों इनकी टीम के तेज गेंदबाज हैं और रिसेंटली जब भी इन्होंने मैचेस खेले आप देखिए क्यों ये टीम के सबसे सक्सेसफुल तेज गेंदबाज आपको समझ आएगा, लगातार विकेट निकालते हैं। नेपाल की टीम पहले गेंदबाजी करती है, अगर आप इनकी टीम की ओर से इनकी टीम के सबसे अच्छे तेज गेंदबाज को तलाश कर रहे हैं तो वो करण केसी है, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको नेपाल टीम के खिलाड़ी के बारे में सारी इंफॉर्मेशन समझ आ गई। अब बात करेंगे पाकिस्तान टीम की। पाकिस्तान टीम के बारे में ज्यादा बताना मेरे को चाहिए नहीं क्योंकि आपको पता होगा, सिंपल सी बात है, पाकिस्तान टीम के तीनों ही तो तेज गेंदबाजों को टीम में लूंगा, चाहे पाकिस्तान टीम पहले गेंदबाजी करे चाहे पाकिस्तान दूसरी पारी में गेंदबाजी करे। अब पाकिस्तान टीम पहले बल्लेबाजी करती है तो फखर, इमाम, बाबर, रिजवान ये चार मेरे पास रहेंगे और मेरे पास शादाब और नवाज आ जाएंगे। अगर पाकिस्तान टीम चेस करती है तो रिजवान के प्लेस पे नेपाल टीम के कीपर बल्लेबाज को टीम में लेंगे क्योंकि नेपाल की टीम मैक्स टू मैक्स 40 और बल्लेबाजी कर सकती है, 150-70 के आसपास का टारगेट सेट कर सकती है। तो मुझे लगता है पाकिस्तान टीम के तीन बल्लेबाज मोर देन सफिशिएंट है चेस के अंदर। तो इस तरह मैं पाकिस्तान टीम के खिलाड़ियों को फैंटेसी टीम में जगह दूंगा। बाकी दोस्तों साल 2023 में इनके स्टेट्स आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। मैंने आपको बताया था कि पाकिस्तान टीम लेग स्पिन गेंदबाजों के सामने अच्छी बल्लेबाजी करती है। पाकिस्तान टीम के टॉप छह बल्लेबाजों की औसत की बात करूं एवरेज की, 72 लेग स्पिन के सामने। तो अगर आप एक बड़ा रिस्क लेना चाहते हैं किसी नेपाल के बड़े गेंदबाज को टीम से बाहर करने का, तो संदीप लमिछाने को आप फैंटेसी टीम से आउट कर सकते हैं। भैया रिस्क तो ये रहेगा, रिस्क क्यों रहेगा? क्योंकि हर कोई संदीप लमिछाने को फैंटेसी टीम में ले रहा है। अब संदीप लमिछाने ने परफॉर्मेंस कर दी तो भैया फैंटेसी में आपकी हार कंफर्म है। लेकिन दोस्तों अगर परफॉर्मेंस नहीं कर पाया तो आप सोचिए कि आप विन भी वन साइड कर सकते हैं। अगर स्टैट्स की बात करें तो स्टैट्स तो इसी ओर इशारा कर रहे हैं। अगर पाकिस्तान टीम के बल्लेबाज लेग स्पिन गेंदबाज संदीप लमिछाने के सामने आलतू फालतू शॉट ना खेलें तो उसके इस मैच में विकेट मिलने के चांस कम है। इनकी टीम की बल्लेबाजी औसत देखिए तिरपन की, आपने नेपाल का देखा 29, तो सारा डिफरेंस आपको नजर आ रहा है कि कैसे जो टीम है पाकिस्तान वो इस मैच में विन कर सकती है। फखर जमान फैंटेसी टीम में है, क्योंकि दोस्तों अफगानिस्तान टीम के साथ रिसेंटली श्रीलंका में जो सीरीज खेली थी वो सीरीज में एक मैच में चला नहीं, तीस और सत्ताईस किया। नेपाल की टीम 150-70 की रेंज में स्कोर करेगा तो ये 30 रन इसको ड्रीम टीम में जगह दिला सकते हैं। इमाम काफी दोस्तों टेक्निकली स्ट्रॉन्ग बल्लेबाज है, फखर अग्रेसिव, इमाम धीमे धीमे बल्लेबाजी करके स्कोर कर सकता है। बाबर आजम क्लासिकल बल्लेबाज है और पिछले दो मैच में दो back to back half century. Rizwan पहले बैटिंग करे, नो डाउट आप लोग जानते हैं किस कैपेसिटी का ये बल्लेबाज है, किस तरह की पोटेंशियल इस खिलाड़ी में। सलमान की बात करें, टीम ने इनको पिछले मैच में पार्ट टाइम गेंदबाजी करा दिया। अगर पाकिस्तान टीम बल्लेबाजी पहले करती है और पाकिस्तान टीम को अच्छा स्टार्ट मिल जाए, यानी पाकिस्तान टीम के बल्लेबाज जल्दी आउट नहीं हुए, तो सलमान से पहले बल्लेबाजी करने जो पाकिस्तान है वो भेज सकता है आपके इफ्तिखार अहमद को, जो कि पिछला वनडे मैच खेले नहीं थे अफगानिस्तान टीम के साथ। ये लोग भेज सकते हैं नवाज को, ये लोग भेज सकते हैं शादाब खान को, क्योंकि ये सब खिलाड़ी काफी अच्छी स्ट्राइक करते हैं और पाकिस्तान टीम की बल्लेबाजी में गहराई है। तो इसलिए अगर आप पाकिस्तान टीम से सलमान को कैसे भी करके डिफरेंशियल प्लेयर के तौर पर टीम में लेना चाहते हैं तो इस चीज का ध्यान रखना, पाकिस्तान टीम के टॉप चार में से तीन बल्लेबाज को जल्दी आउट होना पड़ेगा। अगर वो तीनों जल्दी आउट नहीं हुए तो सलमान के बल्ले के साथ परफॉर्मेंस करने के चांस बहुत ही ज्यादा कम है। फिर शाहीन अफरीदी, नसीम, हैरिस राउफ, आप लोग जानते हैं इनके पास क्या पेस है और ये किस तरह की शानदार गेंदबाजी नेपाल टीम के बल्लेबाजों के सामने कर सकते हैं, जो कि स्टैट्स के जरिए मैं आपको इस वीडियो में समझा चुका हूं। अब दोस्तों हम बनाएंगे अपनी फाइनल फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन, लेकिन ध्यान रखें कि मैंने आपको बताया भाई पाकिस्तान टीम पहले गेंदबाजी करती है तो इस मैच में अलग सिनेरियो होगा, पाकिस्तान टीम पहले बल्लेबाजी करती है तो सिनेरियो अलग होगा। मैं आपको दोनों सिनेरियो के बारे में अभी आपको समझा दे रहा हूं, लेकिन तो उसके बाद मेरी फाइनल टीम जो भी बनेगी कप्तान वाइस कप्तान के साथ telegram channel में शेयर कर दूंगा। ज्वाइन नहीं किया ज्वाइन कर लो, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। क्योंकि दोस्तों टॉस के बाद कुछ भी अपडेट आ सकती है। अगर आप उस टीम के साथ खेलना खेलना चाहते हैं जिस टीम के साथ इस मैच में मैं खुद इन्वेस्टमेंट करूंगा, जिस टीम के साथ मैं इस मैच में लाखों रुपए विन करने वाला हूं, तो फिर भाई telegram channel तो आपको ज्वाइन करना ही पड़ेगा। और साथ में वीडियो के स्टार्ट में कहा था, ये वीडियो देखने के बाद अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो जरूर आप लोग इस वीडियो पे लाइक कीजिएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपने जब इतनी वीडियो ये देखी है तो ये वीडियो पसंद आई है, तो अब भाई लाइक करने में कंजूसी कैसी, और इस वीडियो को फैंटेसी खेलने वाले अपने दोस्तों को जरूर शेयर कर देना, क्योंकि आपके दोस्त को ये वीडियो आप शेयर करोगे उसके इस मैच की डिटेल इंफॉर्मेशन मिलेगी, उसको लॉजिकल prediction मिलेगी, जिसका यूज करके वो फैंटेसी में पहले के कंपेरिजन में और भी बेहतर टीम बना पाएगा और भी ज्यादा पैसे फैंटेसी के फील्ड में विन कर सकता है। इसलिए अपने फैंटेसी खेलने वाले दोस्तों को इस video को शेयर जरूर कर देना। तो चलिए मैंने फैंटेसी टीम बनाई है। मैंने फैंटेसी टीम ये सोच के बनाई है कि पाकिस्तान टीम टॉस जीत के इस मैच में पहले बल्लेबाजी कर ले, क्योंकि गर्मी रहेगी, कोई भी टीम पहले गेंदबाजी करना नहीं चाहेगा। अगर पाकिस्तान टीम पहले बल्लेबाजी करती है तो सिंपली पाकिस्तान टीम के टॉप चार बल्लेबाज आपको टीम में नजर आ रहे हैं, बाबर, इमाम, फखर, रिजवान, ठीक है। अब ये चार मैंने टीम में लिया तो मैं चाहता हूं चारों रन स्कोर करें और ये चारों रन स्कोर करेंगे तो उस केस में सलमान को तो बैटिंग में नीचे भेजेंगे, नवाज सादाब, शादाब खान को प्रमोशन मिल सकता है। शादाब खान नवाज फैंटेसी टीम में और पाकिस्तान टीम के तीनों ही तेज गेंदबाजों को तो छोड़ना ही नहीं है, शाहीन, हैरिस और नसीम आपको ये सब खिलाड़ी फैंटेसी टीम में नजर आ रहे हैं। अगर पाकिस्तान टीम पहले बैटिंग कर रही है, बाबर आजम टीम का कप्तान हो गया, शाहीन अफरीदी फैंटेसी टीम का वाइस कप्तान हो गया, पाकिस्तान टीम पहले गेंदबाजी कर रही है तो दो तेज गेंदबाज शाहीन नसीम को कप्तान वाइस कप्तान या स्पिन गेंदबाज शाहीन नवाज को कप्तान वाइस कप्तान हम लोग बना सकते हैं। तो इस तरह फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन बनाने में मुझे नहीं लगता कि इस मैच में आपको कोई दिक्कत है। अब बात करेंगे भाई नेपाल की टीम से किसको ले रखा है। संदीप लेमेचेन आपको मेरी फैंटेसी टीम में नजर आ रहे हैं और मल्ला आपको मेरी फैंटेसी टीम में नजर आ रहे हैं, ठीक है। अगर आप लोग थोड़ा सा डेयरिंग काम करना चाहते हैं, कैलकुलेटेड रिस्क लेना चाहते हैं, तो इस मैच में संदीप लेमेचेन को टीम से आउट कर सकते हैं। अगर आप नेपाल टीम के किसी बल्लेबाज पे भरोसा करना चाहें तो रोहित जो कि टीम के कप्तान, इन पे भरोसा किया जा सकता है, या फिर आपको एक ऐसे खिलाड़ी पर भरोसा करना है जो बल्लेबाजी करने के साथ गेंदबाजी कर दे, तो उस केस में आपके पास दीपेंद्र की चॉइस है। इनकी टीम के बेहतरीन ऑलराउंडर खिलाड़ी हैं गुलशन झा, आप गुलशन झा पे भी भरोसा थोड़ा जता सकते हैं, ठीक है। तो टॉस से पहले संदीप लेमेचेन, कुशाल मल्ला मेरी फैंटेसी टीम में है। टॉस के बाद संदीप लेमेचेन के प्लेस पे दीपेंद्र या गुलशन झा को फैंटेसी टीम में जगह दे सकता हूं, जो कि गेंदबाजी करने के साथ अच्छी खासी बल्लेबाजी करने में माहिर है। तो भाई मेरी फैंटेसी टीम आपने देख लिया। पाकिस्तान टीम पहले बल्लेबाजी करेगा तो ये रहेगा, गेंदबाजी करेगा कप्तान वाइस कप्तान चेंज होने के साथ रिजवान फैंटेसी टीम से बाहर चला जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं video पसंद आई है। video पे आपने लाइक किया होगा, साथ ही में अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से फटाफट जाइए यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो अब दोस्तों आप सबके साथ एक बार फिर मुलाकात होगी एक नए video के साथ। तब तक आप लोग इस video को ध्यान से देखिए, video ध्यान से देख लिया तो अच्छे फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन बनाइए और फैंटेसी के फील्ड में ढेर सारा पैसा विन कर लीजिए।